Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। राज्य सरकार की तरफ से इन बच्चों को पच्चीस सौ रुपये महीना दिए जाएंगे और शादी होने पर इक्यावन हज़ार रुपये अलग से दिए जाएंगे। और किस योजना के अंतर्गत यह पैसे दिए जाएंगे और उत्तर प्रदेश सरकार में इस योजना में कितना पैसा दिया जाता है और वह बच्चों की कैसे मदद करती है, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बताते हैं कि किस योजना में पच्चीस सौ रुपये महीना और इक्यावन हज़ार रुपये आपको शादी पर मिलने वाले हैं, किन बच्चों को मिलने वाले हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सब कुछ जानकारी आपको डिटेल से बताते हैं। इस योजना के माध्यम से अनाथ बच्चों को 18 वर्ष की आयु तक पच्चीस सौ रुपये प्रति माह की सहायता राशि प्रदान की जाएगी। दोस्तों, इसके अलावा शिक्षा व अन्य खर्चों के लिए बारह हज़ार रुपये प्रति वर्ष की सहायता राशि भी दी जाएगी। इस योजना के अंतर्गत बाल सेवा संस्थाओं में रहने वाले बच्चों के लिए आवर्ती जमा खाते खोले जाएंगे। इस राशि को आरडी खाते से 21 वर्ष की आयु के बाद ही निकाला जा सकता है। कोविड नाइन्टीन में अनाथ हुए बच्चों के 18 वर्ष की आयु पूर्ण होने तक बाल सेवा संस्थाओं के खाते में प्रतिवर्ष पंद्रह हज़ार रुपये प्रति बच्चे के हिसाब से डाले जाएंगे। देखिए, जो बच्चे कोविड नाइन्टीन में अनाथ हो गए थे उन बच्चों की उम्र 18 वर्ष पूर्ण होने तक बाल सेवा संस्थाओं के खाते में प्रतिवर्ष पंद्रह हज़ार रुपये राज्य सरकार की तरफ से डाले जाएंगे और यह पैसे जो डाले जाएंगे वह haryana राज्य सरकार के द्वारा डाले जाएंगे। बाल सेवा योजना में आवेदन कैसे कर सकते हैं? इसके अलावा कोविड नाइन्टीन में अनाथ हुए लड़कियों को अलग से सहायता राशि प्रदान की जाएगी। इन्हें कस्तूरबा गांधी विश्वविद्यालय में मुफ्त शिक्षा प्रदान की जाएगी तथा इसके साथ ही अनाथ लड़कियों को आवासीय स्थान भी दिया जाएगा। सरकार के द्वारा अनाथ लड़कियों के विवाह में भी सहायता राशि प्रदान की जाएगी। इस योजना के माध्यम से सरकार अनाथ लड़कियों के खाते में इक्यावन हज़ार रुपये की राशि डाल देगी। दोस्तों, जो उन्हें विवाह पर ब्याज सहित मिलेगी। इसके अलावा सरकार आठ से लेकर के बारहवीं तक के छात्रों को फ्री लैपटॉप टैबलेट भी प्रोवाइड कराएगी। यानी कि जो लड़की कोविड नाइन्टीन में अनाथ हो गई है उसके विवाह तक के लिए इक्यावन हज़ार रुपये की जो सरकार है वह उसके खाते में डालेगी और आठवीं से लेकर बारहवीं तक के छात्रों को फ्री में लैपटॉप और टैबलेट भी देगी। उत्तर प्रदेश बाल सेवा योजना में क्या पैसा मिलता है वह आप जानिए। जिन बच्चों के माता या पिता में से एक की मृत्यु कोविड नाइन्टीन में हुई है, उन्हें चार हज़ार रुपये की सहायता राशि प्रति माह दी जाएगी। इसके साथ ही यदि बच्चे के माता व पिता दोनों की ही मृत्यु कोविड नाइन्टीन में हो गई है तो दस वर्ष से कम उम्र के बच्चों को बाल संरक्षण गृह भेजा जाएगा। इसके अलावा सरकार अनाथ लड़कियों के विवाह में भी वित्तीय सहायता राशि प्रदान करेगी। सरकार के द्वारा व्यावसायिक शिक्षा प्राप्त करने वाले छात्रों को फ्री लैपटॉप व टैबलेट दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश में लगभग एक हज़ार बच्चों को इस योजना से लाभ प्राप्त होने की संभावना है। यानी कि जो उत्तर प्रदेश में इस योजना के अंतर्गत लाभ दिया जाएगा, एक हज़ार बच्चों को दिया जाएगा। सरकार के द्वारा अनाथ बालिकाओं के विवाह पर एक लाख एक हज़ार रुपये की सहायता राशि प्रदान की जाएगी। यानी कि जो लड़की अनाथ हुई है उसके विवाह में एक लाख एक हज़ार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। इसके साथ ही अट्ठारह वर्ष से कम आयु की लड़की को कस्तूरबा गांधी विद्यालय व उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा संचालित बाल गृह व अटल आवासीय विद्यालय में शिक्षा के साथ निवास करने की सुविधा भी प्रदान की जाएगी। तो साथियों, यह जो पैसा मिलेगा पच्चीस सौ रुपये महीना के हिसाब से तो haryana राज्य सरकार और चार हज़ार रुपये महीना के हिसाब से उत्तर प्रदेश सरकार देगी जो बच्चे कोविड नाइन्टीन में अनाथ हुए हैं, तो उनके लिए यह योजना चलाई हुई है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।